Hello friends, मैं हूं लक्ष्मी। आप सबका स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूं महाराष्ट्र की मोस्ट कॉमन और and most favourite recipe misal pav, जो कि बनाना बहुत ही आसान है। Misal बनाने के लिए मैंने यहाँ पे स्प्राउटेड मूंग, मटकी, मटर और चना लिया है। आप चाहे तो कौन से भी ग्रेन्स ले सकते हैं आपके पसंद के अनुसार। तो मैंने यहाँ पे इसे भिगो के इसे अच्छे से स्प्राउट होने दिया है। इसे हम लोग कुकर में प्रेशर कुक करेंगे दो विसल आने तक। इसे हमें ज़्यादा पकाना नहीं है ताकि हमारे जो भी ये ग्रेन्स है वो ज़्यादा गल ना जाए। इसमें करीबन एक गिलास तक पानी मैं यहाँ पे डालूंगी, क्योंकि हमारे जितने भी ये ग्रेन्स है उसके अकॉर्डिंग ही यहाँ पे पानी लेना है। इसके थोड़े से एक इंच ऊपर तक पानी की लेयर रहनी चाहिए। इसे दो विसल आने तक मैंने प्रेशर कुक किया है। आप देख सकते हैं अच्छे से पक गए। ये ज़्यादा गले भी नहीं है और ज़्यादा कच्चे भी नहीं है, बराबर परफेक्ट ये कुक हो गए हैं। Misal बनाने के लिए मैंने यहाँ पे बड़ा वेसल लिया है, पॉट लिया है। आप चाहे तो कौन सी भी कढ़ाई या हंडी ले सकते हैं बड़े साइज़ की, क्योंकि इसमें हम लोग ज़्यादा ग्रेवी बनाएंगे, रस्सा जो बोलते हैं, तो इसके लिए हमें बड़े साइज़ का ही लगता है। यहाँ पे मैंने तेल गरम किया है, इसमें मैंने दो टेबलस्पून जीरा डाला है, दो टेबलस्पून coriander, अक्खा धना। अक्खे धने की टेस्ट यहाँ पे बहुत ही अच्छी लगती है जब दांत के नीचे इसके बाइट्स आते हैं, और उसकी टेस्ट भी Misal में बहुत अच्छी लगती है। तो मैंने यहाँ पे दो टेबलस्पून के करीबन अक्खा धना लिया है। अब डालेंगे एक बड़े साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज। इसे अच्छे से हमें फ्राई करना है गोल्डन ब्राउन होने तक। प्याज हमारा अच्छे से फ्राई हो रहा है। इसे करीबन दो से तीन मिनट और इसे अच्छे से फ्राई होने देना है। यहाँ पे मैंने एक टेबलस्पून कूटा हुआ सौंफ डाला है। सौंफ का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है यहाँ पे और उसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है। अगर आपको पसंद है तो डालें, वरना ना डालें। करी लीव्स भी मैंने यहाँ पे सात से आठ करी लीव्स डाली है, इससे भी बहुत ही अच्छा खुशबू आता है। ये ऑप्शनल है बिल्कुल भी, आपको अगर पसंद है तो डालें, नहीं तो ना डालें। दो टेबलस्पून यहाँ पे जिंजर गार्लिक पेस्ट मैंने डाली है। इसे प्याज के साथ अच्छे से फ्राई होने देते हैं जब तक इसका रॉ स्मेल चला नहीं जाता। इसे अच्छे से दो से तीन मिनट के लिए और फ्राई कर देते हैं। प्याज और अदरक लहसुन का पेस्ट हमारा मोस्टली फ्राई हो गया अच्छे से और इसका स्मेल भी बहुत अच्छा आ रहा है। अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा हरा धनिया भी डाल देती हूँ और इसे अच्छे से आधे मिनट के लिए फ्राई कर लेती हूँ प्याज और अदरक लहसुन के पेस्ट के साथ। ये सब तीनों चीज़ों का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा लगता है, उसका बहुत ही अलग से एक फ्लेवर तैयार हो जाता है।
यहाँ पे मैंने एक टेबलस्पून हल्दी डाल दी है, साथ में एक टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च मैं यहाँ पे डालूँगी। कश्मीरी लाल मिर्च से बहुत ही अच्छा कलर आता है, स्पाइसी कलर आता है। और इसके साथ थोड़ा सा स्पाइसी Red chilli powder भी डालूँगी एक टेबलस्पून के करीबन। और थोड़ा सा एक या दो टेबलस्पून Garam masala डालेंगे। Garam masala की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग डालें, आपको जितना गरम मसाले का फ्लेवर पसंद है वैसे आप डालें। सभी मसालों को तेल में अच्छे से एक से दो मिनट के लिए फ्राई होने देते हैं। तेल में भी इसका स्पाइसीनेस थोड़ा सा अच्छे से उतर जाएगा। मसाले अच्छे से हमारे यहाँ पे फ्राई हो गए। अब यहाँ पे मैंने एक बारीक कटा हुआ टोमेटो लिया है। आप चाहे तो टोमेटो की क्वांटिटी ज़्यादा भी ले सकते हैं, बट मैंने यहाँ पे एक ही टोमेटो अभी लिया है क्योंकि मैंने एक टोमेटो की प्यूरी भी यहाँ पे बना ली है जो कि मैं बाद में यहाँ पे यूज़ करूँगी। टमाटर को अच्छे से पकने देना है दो से तीन मिनट, जब तक ये पूरी तरह से सॉफ्ट ना हो जाए। इसके लिए मैं यहाँ पे सॉल्ट भी डाल देती हूँ, इससे जल्दी हमारे टमाटर पक जाएंगे। नमक को अच्छे से मैंने यहाँ पे मिक्स कर लिया है। अभी मैं इसे दो से तीन मिनट के लिए ढक के रख देती हूँ ताकि भाप से टमाटर अच्छे से जल्दी से पक जाएंगे। दो से तीन मिनट हो गए हैं, आप देख सकते हैं टमाटर हमारे अच्छे से पक चुके हैं, पूरी तरह से सॉफ्ट हो गए हैं और मसाला भी हमारा अच्छे से पक चुका है, तेल भी हमारा सेपरेट हो गया है। बहुत ही अच्छा स्पाइसी कलर दिख रहा है। सौंफ, पक्का धनिया और कड़ी पत्ते की बहुत ही अच्छी यहाँ से खुशबू आ रही है। परफेक्ट मसाला हमारा एकदम पक चुका है। हम लोगों ने जितने भी Ingredients यहाँ पे डाले हैं वो बहुत ही ज़रूरी है। अगर हम लोग एक से एक या दो Ingredients कम डालते हो तो उसमें टेस्ट या फ्लेवर का बोलिए कुछ ना कुछ कमतरता रह जाती है। अब मैं यहाँ पे एक टोमेटो, मैंने यहाँ टोमेटो की प्यूरी बना ली है तो उसे मैं यहाँ पे डालूँगी। टोमेटो प्यूरी को भी मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि इसका कच्चापन ना रह जाए और इसे दो से तीन मिनट के लिए हम लोग कवर कर लेंगे और अच्छे से पकाने देंगे। रेगुलर किसी भी ग्रेवी से हम लोगों ने यहाँ पे थोड़ा ऑयल एक्स्ट्रा डाला है क्योंकि जो Misal होती है उसमें तरी बोलते हैं महाराष्ट्रियन लोग, तो महाराष्ट्र में वो तरी बहुत ही फेमस है, Misal बोलो या उसळ बोलो, तो इसलिए हम लोगों ने एक्स्ट्रा ऑयल डाला है क्योंकि ऊपर में तेल की जो एक रेड लेयर होती है वो बहुत ही अच्छी दिखती है। आप देख सकते हैं अभी से ऐसे लेयर यहाँ पे फॉर्म हो रही है। तो जब हम लोग एक्स्ट्रा इसमें ग्रेवी बनाएंगे, जो रस्सा बोलते हैं, तो उसमें तेल सेपरेट हो जाएगा, तो उसके लिए हम लोगों ने पहले एक्स्ट्रा ऑयल यहाँ पे डाला है।
सभी मसाला हमारा ऑलमोस्ट यहाँ पे कुक हो गया है। अब हम लोग यहाँ पे जो हम लोगों ने प्रेशर कुक किए हुए जो करदाने थे, ग्रेन्स थे, वो हम लोगों ने यहाँ पे डाल दिए हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। हमें इसे ज़्यादा पकाना नहीं है, इसे हमें पाँच से छः मिनट के लिए बॉईल आने तक ही पकाना है, क्योंकि ऑलरेडी हमारा मसाला भी पक चुका है, हमारे जो ग्रेन्स है स्प्राउटेड ग्रेन्स वो भी पक चुके हैं अच्छे से। मैंने इसमें पानी अलग से गर्म करके रखा है क्योंकि मैं इसमें गर्म पानी यहाँ पे डालने वाली हूँ। ठंडा पानी डालेंगे तो इससे टेम्परेचर फिर से डाउन हो, हो जाएगा और मसालों का टेस्ट फिर अच्छे नहीं आता है और इसे बॉईल होने में भी टाइम लगता है। तो मैंने यहाँ पे अलग से पानी गर्म करके रखा है, यही गर्म पानी मैं यहाँ पे डालूँगी तो हमारी ये जो ग्रेवी है, रस्सा है Misal का, वो अच्छे से बॉईल होने लगेगा जल्दी से। मैंने यहाँ पे जितने भी ग्रेन्स लिए थे उसी के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे रसा बनाऊँगी जितनी मुझे ज़रूरत है। आप देख सकते हैं अभी से यहाँ पे ऊपर एक तेल की लेयर हो रही फॉर्म हो रही है जिसे तरी बोलते हैं। वो Misal में बहुत ही ज़रूरी है, उसके बिना Misal में टेस्ट अच्छा नहीं लगता है और लुक भी अच्छा नहीं आता है। आप देख सकते हैं अभी से पानी हमारा यहाँ पे बॉईल हो गया है, ग्रेवी बॉईल हो रही है क्योंकि हम लोगों ने गर्म पानी डाला है। तो अभी ये करीबन पाँच से छः मिनट में बॉईल हो जाएगी जल्दी से। Misal हमारी यहाँ पे अच्छे से बॉईल हो गई है, आप देख सकते हैं। इसे दो से तीन मिनट के लिए हम लोग और पकाएंगे और बाकी ऑलमोस्ट हमारी Misal यहाँ पे रेडी है। पानी की क्वांटिटी भी यहाँ पे परफेक्ट है, ज़्यादा भी हमें यहाँ पे पानी नहीं डालना है। इसे अब मैं दो से तीन मिनट के लिए कवर करके ऐसे ही छोड़ देती हूँ और गैस फ्लेम बंद कर देते हैं। पाँच मिनट के लिए मैंने इसे ऐसे ही ढक के छोड़ दिया था। आप देख सकते हैं कि कितने अच्छे से यहाँ पे तरी फॉर्म हो गए ऊपर तेल की एक लेयर। तो मैं इसे एक बाउल में निकाल लेती हूँ। Misal निकालने के लिए मैंने यहाँ पे राउंड वाला बड़ा बाउल लिया है ताकि Misal हमें ज़्यादा क्वांटिटी में लगती है। इसे हम लोग पाव, सेव या किसी भी चीज़ के साथ खाते हैं तो उसकी क्वांटिटी ज़्यादा ही लगती है। तो मैंने यहाँ पे सर्विंग बाउल में निकाल लिया है। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप पे। मैंने यहाँ पे पाव लिए Misal के साथ। आप चाहे तो पाव, सेव या कोई भी ब्रेड भी ले सकते हैं, बट इसके साथ जो खाया जाता है बहुत ही कॉमन यहाँ पे चीज़ है जो है पाव। अगर आप पाव तेल, घी या बटर में रोस्ट करके या सेक के ऐसे खाते हैं इसके साथ तो बहुत ही अच्छा लगता है। और साथ में थोड़ा सा हरा धनिया या तेल में भून के उसके ऊपर पाव अगर हम लोग सेकते हैं तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है हरे धनिए का, और दिखने में भी पाव थोड़ा अच्छा दिखता है और रेसिपी भी अच्छी, उसका प्रेजेंटेशन अच्छा लगता है। धनिया को मैंने थोड़ा सा अच्छे से फ्राई कर लिया है यहाँ पे। अब हम लोग इस पर पाव रख के यहाँ पे सेक लेंगे। दोनों साइड से हम लोग थोड़ा सा तेल डाल के यहाँ पे मैं सेक रही हूँ। आप चाहे तो बटर या घी डाल के इसे सेक सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं हरा धनिया यहाँ पे पाव पे बहुत अच्छे से चिपक गया है और बहुत ही अच्छा कलर दिख रहा है इसका हरा धनिया के यहाँ पे। और देखने वाइज भी ये लुक बहुत अच्छा दिख रहा है। अगर आपको ये पसंद नहीं है तो आप ना डालें, आप ऐसे ही सेक के खा सकते हैं।
Misal हमारी यहाँ पे रेडी हो गई है। मैंने इसे एक प्लेट में निकाला है। वैसे सेम प्लेट जो होटल में मिलती है सेक्शन वाली, यहाँ पे मैंने सेव लिया है, प्याज और हरा धनिया और नींबू भी साथ में लिया है। जो Misal मैंने यहाँ पे बाउल में निकाली थी उसे मैं हरे धनिया और गार्निश ऑनियन के साथ गार्निश करूँगी। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी ये थाली हमारी प्रिपेयर हो गई है यहाँ पे। जैसे कि होटल में हमें misal paav मिलता है वैसे ही मैंने यहाँ पे थाली प्रिपेयर की है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक शेयर करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और आप इस रेसिपी को घर में ज़रूर बना के देखें और मुझे बताइए कैसे आपको लगी रेसिपी।